अनंतनाग के अंदर हमारे देश के जवान क्यों शहीद हुए बताओ ना। अगर विदेशी रिश्ते हमारे मजबूत हैं तो pakistan जैसा छोटा देश हमारे ऊपर हमला कैसे करता है बताओ ना। pakistan से अगर हमले को रुकवाना है या चाइना से हमले को रुकवाना है तो कुछ नहीं करना, ये अमित शाह जी के बेटे जैसा को उठाकर बीसीसीआई से इसको भारत देश के बॉर्डर पर खड़ा कर देना है और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के बेटे को एलएलबी से निकालकर इसको चाइना के बॉर्डर पर खड़ा कर देना है। ओ बाबा मैं आपसे कहता हूँ, मेरी बात सुनिए, वो उनका पर्सनल विचार है, आप उदयनिधि से जाकर पूछिए, उसके घर जाके पूछिए।
उदयनिधि ने अच्छा कहा।
मैं उदयनिधि के, मैं उदयनिधि की पार्टी का लग रहा हूँ आपको, है या india, india की पार्टी से जुड़कर लग रहा हूँ मैं आपको?
india अलायंस का तो
ये बताइए ना। मैं तो एक देश के भारतीय नागरिक होने के नाते मैं आपसे ये कहता हूँ, जो देश की जो मूलभूत आवश्यकताएं, एजुकेशन, हेल्थ, डेवलपमेंट, शिक्षा, बेरोजगारी, महंगाई, इन पे बात करें ना। किसान का कर्जा माफ नहीं होता क्योंकि आप लोग नहीं बोलते। अपने घर से बाहर निकलो और इस देश के लिए लड़ाई लड़ो, इस देश के लिए बोलो, नहीं तो ये देश को ये नेता खा जाएंगे, चूस जाएंगे, याद रखो। दो हज़ार चौबीस के लिए यही बोलता हूं कि अगर इस उंगली का सही इस्तेमाल नहीं किया तो फिर दोबारा ये आदमी आपके कलेजे में पाइप डाल के आपका खून चूसने का काम करेगा। या तो एक बार मुर्गा खाने के चक्कर में पूरे पाँच साल मुर्गा बन जाओ, नहीं तो एक बार का मुर्गा और दारू छोड़कर पूरे पाँच साल के लिए नेताओं को मुर्गा बना दो। देखिए, जिस तरीके से आज देश के प्रधानमंत्री का जन्मदिन है, मैं आपको बता दूं, प्रधानमंत्री का जन्मदिन नहीं है ये। इस देश के अंदर आज प्रधानमंत्री के जन्मदिवस के अवसर पर देश का लाखों हजारों करोड़ों नौजवान जो है वो बेरोजगारी से जूझ रहा है। हमारे देश के प्रधानमंत्री जो कहते थे मैंने चाय बेचे, खुद तो चाय बेचकर दस लाख का सूट पहन लिया, लेकिन आज देश का, देश की जनता को जो है वो गरीबी पर लाकर खड़ा कर दिया, देश की जनता के हाथ में कटोरा थमा दिया। और देश के प्रधानमंत्री किस मुंह से जन्मदिन मना रहे हैं? एक और जब पुलवामा के अंदर हमारे देश के जवान शहीद होते हैं, उस वक्त हमारे देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi man versus wild की शूटिंग में व्यस्त रहते हैं। दूसरी ओर आपने देखा होगा जब अनंतनाग के अंदर हमारे देश के जवान शहीद हुए, उसके बाद हमारे देश के प्रधानमंत्री जी अपने स्वागत समारोह में बिजी थे, अपने कार्यालय के स्वागत समारोह में बिजी थे। आप सोच लीजिए, क्रिकेटर की उंगली में चोट लगती है तो देश के प्रधानमंत्री को तकलीफ होती है, लेकिन देश का जवान शहीद होता है तो देश के प्रधानमंत्री के मुंह से आवाज नहीं निकलती है। एक बात मुझे बताइए, जवानों के शहीद होने के अड़तालीस घंटे बाद भी प्रधानमंत्री के ट्विटर हैंडल से कोई भी शोक का मैसेज निकलकर सामने नहीं आता है। लेकिन अगर देश में चुनाव हो तो प्रधानमंत्री जी देश के जवानों के नाम पर वोट बटोरने के लिए कोई कार्यक्रम नहीं छोड़ते। आज देश के प्रधानमंत्री जी को उन जवानों के घर पर जाना चाहिए था जो जवान अनंतनाग के अंदर शहीद हुए, हमारे जो देश के जवान शहीद हुए हैं। और आप कहते हैं प्रधानमंत्री का जन्मदिन, कैसा जन्मदिन और किस बात का जन्मदिन, जरा ये तो बताइए। आज हमारे देश की स्थिति बदहाल हो गई, इस बात का जन्मदिन। हमारे देश का railway, air India, BSNL, MTNL सब कुछ बेच दिया, इस बात का सेलिब्रेशन कर रहे हैं, या इस बात का सेलिब्रेशन कर रहे हैं कि हजारों लाखों हमारे देश के करोड़ों नौजवान आज बेरोजगार हो गए, किस बात का सेलिब्रेशन कर रहे हैं Modi जी?
नहीं, ये तो निजी है, आप हर चीज को राजनीति से नहीं मिला सकते। आप एक बार बर्थडे विश कर दीजिए प्रधानमंत्री को, बर्थडे विश कर दीजिए।
हैं? बर्थडे विश काय के लिए बर्थडे विश करते हैं तो बता दीजिए। हमारे देश के जवान शहीद हुए हैं। एक और तो देश के प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि भारत मेरा घर है, तो अगर एक बात आप मुझे बताइए, किसी के घर में किसी के कोई शहीद हो गया हो तो आप जन्मदिन मनाएंगी वहां पर?
बताइए ना, आप कहती हैं बर्थडे विश कर दीजिए, आपको शर्म नहीं आती बर्थडे विश करवा रही हैं आप मुझसे?
क्यों विश करने में क्या जा रहा है?
भाई हमारे देश के जवान शहीद हुए, एक बात मुझे बताइए, जब तक घर में तेरहवीं नहीं होती उससे पहले कोई शुभ काम होता है क्या?
हाँ सही।
तो Modi जी किससे पूछकर जन्मदिन मना रहे हैं?
Modi जी के प्रशंसक मना रहे हैं, वो खुद किसी को बोला कि मेरा बर्थडे है?
Modi जी के, अरे Modi जी के प्रशंसककार तो ऐसे हैं जो गोबर को च्यवनप्राश समझ के चाटते हैं, वो है Modi जी के प्रशंसककार, ठीक है ना? वो है Modi जी के प्रशंसककार जिनको इस देश में महँगाई नहीं दिखती, बेरोजगारी नहीं दिखती, कुछ नहीं दिखता। वो आंख से अंधे हैं, कान से जो है वो बहरे हैं, उन्हें सुनाई नहीं देता और जबान के गूंगे हैं। जब देश में बेटियों को किस बात का जन्मदिन मना रहे हैं? इस बात का कि Modi जी के कार्यकाल में दो बेटियों को, दो महिलाओं को निर्वस्त्र करके मणिपुर के अंदर घुमाया गया, या इस बात का जश्न मना रहे हैं कि हरियाणा में हिंदू और मुसलमान का दंगा हो गया, या इस बात का जश्न मना रहे कि हमारे देश की तमाम सरकारी संस्थाओं पे आज बड़े-बड़े उद्योगपतियों का कर्जा हो गया, बताइए ना, कब्जा हो गया।
धर्म पे खतरा है, वहाँ पे वो जो दूसरे धर्म वाले थे उन्होंने पथराव किया, इसमें क्या गलत?
अरे एक बात आप मुझे बताइए, दूसरे धर्म वाले पथराव कर रहे हैं, एक बात आप मुझे ये तो बता दीजिए, नहीं नहीं मणिपुर में,
इसमें Modi जी का हाथ है, मतलब पथराव हुआ, अगर मणिपुर में हुआ तो rajasthan में आप क्यों नहीं देख रहे? rajasthan में भी हो रहा है, bengal में भी हो रहा है। आप लोगों को सिर्फ BJP पे सिर्फ तंज कसना है।
अच्छा एक बात आप मुझे बताइए, मणि rajasthan में कौन सी जगह पे महिलाओं को निर्वस्त्र करके घुमाया गया, जरा बताइए, बताइए ना।
rajasthan में भी हुआ है और bengal में। आप सिर्फ भाजपा वालों का देखते हैं।
अरे तो बता तो दो, जगह का नाम तो बता दो, या फिर आप भी भाजपा की सिर्फ चापलूसी करती हो?
आप मणिपुर में बताइए कौन सी जगह था, कौन सी जगह है?
मणिपुर में आपको पता नहीं है? नहीं नहीं मणिपुर में, अरे अरे आपका दिमाग, मानसिक संतुलन आपका दिवालिया घोषित हो गया क्या पूरे देश में?
आप पूरे मणिपुर में कोई जगह बता दीजिए। नहीं देखिए, आप, आप नहीं, rajasthan की बात आई तो आप बोले जगह बताइए, एकदम एग्जैक्ट लोकेशन बताइए।
नहीं नहीं, अरे मैं आपसे कहता हूँ, मेरी बात तो सुन लीजिए, मेरी बात तो सुन लीजिए। अगर rajasthan में हुआ तो क्यों नहीं बोले देश के प्रधानमंत्री जी पार्लियामेंट के अंदर, क्यों नहीं बोलते bengal के अंदर?
बोले हैं, स्मृति ईरानी ने बोला है,
नहीं, स्मृति ईरानी प्रधानमंत्री हैं?
नहीं जो पार्लियामेंट में रहेगा वो बोला है उन्होंने।
नहीं नहीं नहीं, स्मृति नहीं नहीं, पार्लियामेंट में Modi जी पार्लियामेंट में नहीं है, Modi पार्लियामेंट से बाहर है, Modi पार्लियामेंट से बाहर है क्या? Modi पार्लियामेंट से बाहर है ये तो बता दो आप मुझे।
नहीं, बाहर नहीं है। उन्होंने बोला कि हम उस मुद्दे पे, जैसे आपने मणिपुर वाला मुद्दा कहा तो वहाँ पे गृह मंत्री गए थे, Modi जी ने उन पे बात भी की।
अच्छा, Modi जी क्यों नहीं गए मणिपुर? Modi क्यों नहीं गए? Modi जी का मणिपुर में जाने की जिम्मेदारी नहीं बनती है, हैं?
उस समय वो विदेश में थे, उस समय वो विदेश में।
नहीं, विदेश के मुसलमान को तो गले से लगाते हैं, विदेश के मुसलमान के तो हाथ भी चूमते हैं और उसको पप्पी और झप्पियां भी देते हैं, और हमारे देश के मुसलमान से नफरत करते हैं। क्यों? मिस्र की मस्जिद में तो आपके पास जाने को समय, और उसके बाद Modi जी आए नहीं क्या मणिपुर से? वो विदेश से अब तक लौटे नहीं। जी ट्वेंटी सम्मेलन भी कर दिया, हजारों लाखों करोड़ों रुपया फूक कर देश के गरीबों को छिपा भी दिया आपने, हैं? वो जो जी ट्वेंटी सम्मेलन किया, उस जी ट्वेंटी सम्मेलन को देखकर मुझे एक चीज़ याद आ गई, जैसे अंग्रेज लिखा करते थे ना कि dogs and Indians are not allow, वही सेम स्थिति Modi सरकार ने कर दी कि भिखारियों को छुपा दिया, गरीबों को पर्दे से छुपा दिया और कुत्तों को पकड़ने के लिए वैनों को छोड़ दिया गया। ये हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने देश में किया।
आप ऐसी बातें कर रहे हैं, इंडिया अलायंस वाले कभी खुश नहीं हो रहे हैं, सब कुछ भी कर लो लेकिन भाजपा वाले कुछ भी कर ले आप उंगली उठाएंगे।
अरे मुझे ये बता दो, नहीं नहीं मुझे ये बता दो खुश कैसे हो?
लेकिन विदेश, विदेश के जो प्रधानमंत्री राष्ट्रपति जो आए थे उन्होंने तो कहा कि हमें भारत में आके बहुत अच्छा लगा।
हाँ तो भारत में आके बहुत अच्छा लगा तो वहां से छोड़ के यहीं रह लो, यहाँ रह के तो देखो, फिर यहीं रह लो ना। और इतना अच्छा लगा आपको तो इनको वहीं ले जाओ, या तो इसको वहाँ ले जाओ आप, या फिर आप यहाँ आके रह के देखो, पता चल जाएगी आपको। भैया हमारे देश की जो सूरत थी, हमारा देश जो जाना जाता था बाबा साहब के संविधान से, हमारा देश जो जाना जाता था भारत देश की संस्कृति, कल्चर, वेशभूषा, एकता, अनेकता, अखंडता के लिए भारत देश जाना जाता था। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, दिवाली और रमज़ान की एकता के लिए देश जाना जाता था। लेकिन आज यहाँ मंदिर और मस्जिद के नाम के लफड़े, इस देश में हिंदू और मुसलमान के नाम के झगड़े, आप मुझे ये बताइए ना, देश को तो बर्बाद कर दिया आपने।
तो धर्म तो धर्म खतरे में भी तो है। अब मैं बताती हूँ, आप बोलेंगे कैसे?
हाँ बता दो, हाँ बता दो।
आपके इंडिया अलायंस के ही हैं उदयनिधि, स्टालिन के बेटे, उन्होंने कहा सनातन धर्म डेंगू की तरह है।
हाँ।
अब वो बोलेंगे आपके अलायंस वाले बोलते डेंगू की तरह है, ये सही शोभनीय है? आप बताइए, सनातन धर्म डेंगू और कोरोना की तरह है?
एक बात, अरे मेरी बात तो सुन, अरे मेरे को ये तो बता दो, मुझे ये बता दो कि धर्म को खतरा किससे है, किससे खतरा है, नाम लेकर बताओ कि किससे खतरा है। ये उदयनिधि मुसलमान है, हैं?
नहीं
आप तो कहती हो कि मुसलमान से खतरा है, पूरे देश में तो यही दिखाया जा रहा है ना, तो उन्हें उदयनिधि मुसलमान है क्या, ये तो बताओ आप मुझे।
नहीं, मुसलमान नहीं तो वही तो बोल रहे हैं कि ये सारे लोग हिंदू रह के भी हिंदू नहीं है, सनातन का बेइज्जती कर रहे हैं।
नहीं तो सनातन किसको कहा जाता है आपको पता है? हमारे देश की संस्कृति अतिथि देवो भवा।
उदयनिधि ने अच्छा कहा,
मैं आपसे कहता हूँ, मेरी बात सुनिए, वो उनका पर्सनल विचार है, आप उदयनिधि से जाकर पूछिए, उसके घर जाके पूछिए। मैं उदयनिधि के, मैं उदयनिधि की पार्टी का लग रहा हूँ आपको, है, या इंडिया, इंडिया की पार्टी से जुड़कर लग रहा हूँ मैं आपको?
इंडिया अलायंस को तो,
ये बताइए ना, मैं तो एक देश के भारतीय नागरिक होने के नाते मैं आपसे ये कहता हूँ, जो देश की जो मूलभूत आवश्यकताएं, एजुकेशन, हेल्थ, डेवलपमेंट, शिक्षा, बेरोजगारी, महंगाई, इन पर बात करें ना। आज हमारे देश के प्रधानमंत्री जी जानते हैं कि इस देश में कितना किसान आत्महत्या करता है। हमारे देश के प्रधानमंत्री को यह पता है कि कितना नौजवान बेरोजगार हो चुका है। हमारे देश के प्रधानमंत्री को यह पता है कि आज देश की फाइनेंशियल इकोनॉमिकल कंडीशन क्या है, पता है आपको? विदेश में जाके इतने मशगूल हो जाते हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री कि उनको एयरपोर्ट पे आके जेपी नड्डा से पूछना पड़ता है कि देश में आखिर चल क्या रहा है, उन्हें यही नहीं पता।
तो विदेशी रिश्ते भी तो मजबूत कर रहे हैं।
विदेशी रिश्ते मजबूत अगर हो गए तो चाइना हमारी जमीन खाली क्यों नहीं कर देता? अभी अनंतनाग के अंदर हमारे देश के जवान क्यों शहीद हुए, बताओ ना। अगर विदेशी रिश्ते हमारे मजबूत हैं तो pakistan जैसा छोटा देश हमारे ऊपर हमला कैसे करता है, बताओ ना। pakistan से अगर हमले को रुकवाना है या चाइना से हमले को रुकवाना है तो कुछ नहीं करना, ये अमित शाह जी के बेटे जैसा को उठाकर बीसीसीआई से इसको भारत देश के बॉर्डर पर खड़ा कर देना है और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के बेटे को एलएलबी से निकालकर इसको चाइना के बॉर्डर पर खड़ा कर देना है। एक गोली नहीं चलेगी और एक किसान का बेटा शहीद नहीं होगा। किसान का बेटा इसलिए शहीद होता है क्योंकि बॉर्डर की रखवाली करने के लिए गरीब किसान का बेटा है, नेता का बेटा नहीं है। जिस दिन नेताओं के बच्चे बॉर्डर पर आने लगे आपको नजर, उस दिन देश के जवान की शहादत पर अंकुश लग जाएगा, लगाम लग जाएगी। ये बात मैं आज आपको लिख कर देता हूं। और जो लोग कहते हैं ना कि हमने किसानों की स्थिति इतनी बेहतर कर दी, इतनी बेहतर कर दी, तो अपने बच्चों को डॉक्टर, इंजीनियर, एडवोकेट और लॉयर क्यों बनाते हो? उनको किसान ही बनाओ, अपने बच्चों को भी करोड़पति बनाओ ना। आप कहते हो ना कि किसान को हमने करोड़पति बना दिया, लखपति बना दिया, तो अपने बच्चों को भी तो लखपति बना लो। क्यों अपने बच्चों को विदेश में पढ़ाने भेजते हो, बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी में उनको एचआर बनाते हो, उनको मैनेजर बनाते हो, क्यों बनवाते हो?
लेकिन टीवी मीडिया तो ये दिखाती है कि अभी जो है भारत का डंका बज रहा है पूरे विश्व में।
टीवी मीडिया को ये पूछें कि नहीं नहीं,
और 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 आपको एक बता दूं, सर्वे में आया है परसों के सर्वे में कि सबसे ट्रस्टफुल सबसे भरोसेमंद प्रधानमंत्री जो हैं वो यहीं के हैं, भारत के।
हाँ, किसने कौन सा सर्वे?
ये टीवी पे सर्वे दिया कि सबसे भरोसेमंद प्रधानमंत्री।
जो टीवी वाला सर्वे बता रहा है, अगर वो सबसे क्या कहते हैं, जिसको कहते हैं कि भरोसेमंद Modi जी जो हैं वो भारत के प्रधानमंत्री हैं, तो Modi जी को वो अपना, उनको मैं ऊपर वाले से दुआ करता हूँ उनको Modi जैसा जीजा मिले जो उनकी बहन से शादी करके छोड़ दे, उन्हें पता चल जाएगा कितना ट्रस्टफुल आदमी है ये। इस पर ट्रस्ट करेंगे आप?
ये आप पर्सनल टिप्पणी कर।
अरे काय की पर्सनल टिप्पणी, पर्सनल तो कुछ छोड़ा ही नहीं इस आदमी ने। जब देश ही नहीं छोड़ा, देश के इनकी इसकी पर्सनल जागीर है जो उसको बेचे जा रहे हैं Modi जी। देश इनकी पर्सनल जागीर है क्या जो उसको बेच रहे हैं? ये देश हम सबका है और हम इसे बिकने नहीं देंगे। ना तो Modi की जेल से डरते हम और ना देश के फांसी के फंदे से।
क्यों वो यहाँ के नागरिक नहीं है जो ये इसको बेचना चाहेंगे?
वाह, यहाँ का नागरिक देश को बेचना चाहता है कि कैसी
क्यों मैं बोल रही हूँ वो नागरिक नहीं है जो वो बेचना चाहेंगे, सिर्फ आप ही इस देश के नागरिक हैं।
अच्छा, यहाँ के अगर एक मिनट मुझे बताओ, पाँच हजार करोड़ रुपए का जो कर्जा वो माफ किया, चार हजार करोड़ का कर्जा जो माफ किया सुभाष चंद्रा का, किसान का तो नहीं होता, तो सुभाष चंद्रा का कैसे कर दिया ये बताओ ना आप मुझे। क्योंकि व्यापारियों से Modi जी प्यार करते हैं और किसान और जवान से नफरत करते हैं, ये याद रखिएगा। किसान और जवान के पास सिर्फ तभी जाते हैं जब वोट बटोरने होते हैं।
भाजपा वाले कह रहे हैं, इंडिया अलायंस वाले इतने डर गए हैं कि पंद्रह हमारे जो सबसे निष्पक्ष पत्रकार थे उनका बहिष्कार करना शुरू कर दिया।
हाँ, पंद्रह आपके निष्पक्ष पत्रकार नहीं, आपके जो गुलाम थे, जो मदारी थे, जो सड़कों पर कार्यक्रम नचाते थे, इसलिए उनका बाइकआउट किया। और मैं कहता हूं देश के प्रत्येक नागरिक को देश के टीवी और मीडिया चैनल्स को देखना बंद कर देना चाहिए, इनका बाइकआउट, इनका बहिष्कार करना चाहिए।
नहीं तो ये इंडिया नहीं तो ये इंडिया अलायंस वाले तय करेंगे कि कौन मतलब निष्पक्ष है और कौन क्या है।
क्यों नहीं करेंगे? साठ परसेंट वोट है जनता का उनके पास, वो नहीं तय करेंगे तो आप तय करेंगी? आप तय करेंगी क्या? वही तय करेंगे।
जनता तय करेगी कि उन्हें किसको देखना है नहीं देखना है।
भैया जनता के प्रतिनिधि हैं वो, साठ परसेंट वोट है उनके पास। साठ परसेंट वोटर वाले मल्लिकार्जुन खड़गे जी को क्यों नहीं बुलाए गए, जरा ये बताइए।
जी ट्वेंटी
जी ट्वेंटी के उसमें बताइए ना आप मुझे। जब ये ऐसा करेंगे तो इन पत्रकारों का जो सरकार की गुलामी करते हैं, तलवे चाटते हैं, इन पत्रकारों का बहिष्कार होना चाहिए। और मैं तो अपने घर का टीवी कनेक्शन कटवा चुका हूं। आप लोगों से निवेदन है कि डिश टीवी वाले को बोलकर और तमाम लोगों को बोलकर अपने घर से इन चैनलों को, गोदी मीडिया के चैनलों को हटवाएं। और अगर वो नहीं हटवाता तो उसको एक बात बोलें कि अगर तू नहीं हटाएगा तो हम तेरी डिश टीवी या जो भी तेरा चैनल लग रहा है उसको हम हटवा लेंगे।
इंडिया अलायंस वाले को घमंडिया करार दे दिया है।
घमंड तो सबसे ज़्यादा नरेंद्र Modi में है, नरेंद्र Modi में है। और आपको एक बात बता दूं कि ये जो कलयुग के जो रावण है, इनकी लंका कोई और नहीं, इन्हीं की पार्टी का कोई विभीषण फूकेगा, ये याद रख लीजिएगा आप एक बात।
कौन होगा वो विभीषण?
कोई भी हो सकता है, लेकिन फूकेगा इन्हीं की पार्टी का कोई विभीषण और इनकी पूरी पोल पट्टी खोलेगा।
ये तो कह रहे हैं कि आप ही के जो इंडिया अलायंस वाले जो सारे चोर इकट्ठे हुए, ये मैं नहीं भाजपा वाले कह रहे हैं, इसमें भी फूट पड़ेगी।
हाँ, अच्छा, ये चोर हैं तो ये तो बता दो इनकी पार्टी का वो शारदा चिटफंड घोटाले का आरोपी कहाँ चला गया?
हाँ।
हेमंत विश्वा शर्मा जिसके ऊपर तमाम करोड़ों घर खरबों रुपए के घोटाले का आरोप था, BJP ज्वाइन करी तो सारे आरोप उसके ऊपर से साफ हो गए। वो कहाँ है राजा हरिश्चंद्र? सारे कहाँ गए राजा हरिश्चंद्र? और Modi जी जन्मदिन मनाएंगे, हैं? बहुत शौक है, जब तो मनाया नहीं, जब जन्मदिन मनाने का शौक था, अब बुढ़ापे में जन्मदिन मनाओगे, हैं? देश की जनता को नहीं, नहीं देश, अरे प्रशंसक मना रहे हैं, प्रशंसक को ये नजर नहीं आ रहा कि देश के जवान शहीद हो गए।
अरे ये ये क्या बात हो गई, वो उसके प्रशंसक मना रहे हैं
प्रशंसक तो बड़ा अनाज खाते हैं ना, नहीं प्रशंसक अनाज खाते हैं, गू खाते हैं।
तो वो अपनी जिंदगी जीना छोड़ दे।
देश के जवान शहीद हो गए।
एक तो वो अठारह घंटा काम करते हैं, अठारह घंटा काम करते हैं।
Modi की पीए हो तुम, आपको बड़ा पता है Modi जी अट्ठारह घंटे काम करते हैं।
सबको पता है टीवी पे सबको पता है टीवी पर
नहीं, किसी फैक्ट्री मिल में काम करते हैं नरेंद्र Modi जो अट्ठारह घंटे काम करते हैं। अट्ठारह घंटे तो कोई फैक्ट्री मिल का मालिक काम नहीं करता, ये अट्ठारह घंटे काम करते हैं। मजदूर हैं क्या? मजदूरी पे लगा रखा है कहीं दिहाड़ी पर?
इतना बड़ा देश संभाल रहे हैं ये बहुत।
इतना बड़ा देश, इतना बड़े देश को देखने में कितना टाइम लगा? जितना टाइम बनाने में नहीं लगा उससे कई साल आधे में, आधे समय में निपटा दिया। नौ साल में आधा देश निपटा दिया। दोबारा मौका दे दो।
सिलेंडर का दाम जो कम हो गया उस पर तो कुछ कहेंगे।
सिलेंडर का दाम बढ़ाया कौन था? बढ़ाया कौन? विदेश से आके कोई बढ़ा के गया था?
तो कम हुआ तो उस पर कुछ नहीं बोलेंगे आप।
हैं?
कम हुआ तो उस पर कुछ नहीं बोलेंगे।
तो जब बढ़ा था तब आपके मुंह से कुछ निकला था
तब भी हम लोगों ने बोला था और अभी भी बोलेंगे, अभी कम किया तो इस
क्या? कुछ नहीं बोला था आपने। हाँ, आपने बड़ा बोल दिया, बिना बात किया आपको तो हर चीज़ मजाक ही लगती है। ये प्रधानमंत्री,
लेकिन अभी कम हुआ है, आप इसके लिए तो बोलेंगे ना हाँ thank you प्रधानमंत्री जी, आपने फिर से कम कर दिया दो सौ रुपये, ये तो बोलेंगे thank you तो बोल
अच्छा हाँ, तो दो सौ रुपये जो कम हुआ है, ये दो सौ रुपये में कश्मीर में प्लॉट खरीद लूँ या चांद पर ज़मीन खरीद लूँ, ये तो बता दो मुझे जरा। दो सौ रुपये कम कर दिया ना, तो क्या खरीदूँ दो सौ रुपये में?
मतलब एक दो रुपये बढ़ जाते तो आप लोग चिल्लाने लगते, यहाँ दो सौ रुपये कम हो गया।
हाँ, जिसका थैंक यू वो करेगा जिसका पाँच हज़ार करोड़ रुपए का कर्जा माफ हुआ है, सुभाष चंद्रा, वो करेगा थैंक यू. दो सौ रुपये जनता को यूं करके दो सौ रुपये के लालीपॉप थमा दिया हाथ में और उसका पाँच हज़ार करोड़ का पचहत्तर परसेंट कर्जा यस बैंक का सुभाष चंद्रा का माफ कर दिया। इसी कारण से किसान आत्महत्या करता है, क्योंकि आप जैसे लोग मूक दर्शक बैठ बनकर देश के किसान की आत्महत्या होते हुए देखते रहते हो। व्यापारियों का कर्जा माफ होता है, इसीलिए किसान का कर्जा माफ नहीं होता, क्योंकि आप लोग नहीं बोलते। अपने घर से बाहर निकलो और इस देश के लिए लड़ाई लड़ो, इस देश के लिए बोलो, नहीं तो ये देश को ये नेता खा जाएंगे, चूस जाएंगे, याद रखिए।
2024 के लिए कुछ बोल दीजिए, आखिरी सवाल है।
2024 के लिए यही बोलता हूं कि अगर इस उंगली का सही इस्तेमाल नहीं किया तो फिर दोबारा ये आदमी आपके कलेजे में पाइप डाल के आपका खून चूसने का काम करेगा। या तो एक बार मुर्गा खाने के चक्कर में पूरे पाँच साल मुर्गा बन जाओ, नहीं तो एक बार का मुर्गा और दारू छोड़कर पूरे पाँच साल के लिए नेताओं को मुर्गा बना दो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।